हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अर्ली फाइनेंशियल AZadi में। आज हम बात करेंगे HDFC balanced advantage fund की। उसके अगस्त महीने का dividend का ऐलान हो गया है, तो हम अगस्त महीने का dividend डिस्कस करेंगे, Performance डिस्कस करेंगे, शॉर्ट टर्म का और लॉन्ग टर्म का Performance इस balanced advantage mutual fund का वो हम आपको बताएँगे और स्टॉक्स के बारे में बताएँगे। टॉप टेन जो स्टॉक्स है जिस पर बहुत हद तक ये फंड डिपेंडेंट है, उन दस स्टॉक्स के बारे में भी आपको हम बताएँगे इस वीडियो में दोस्तों। तो दोस्तों dividend का ट्रेंड बिल्कुल सेम है, जो dividend का ट्रेंड अप्रैल से चालू हुआ था वही ट्रेंड अभी भी चल रहा है HDFC balanced advantage fund में। पहले अप्रैल से पहले 0.31 पर यूनिट dividend दिया जाता था दोस्तों, और वो dividend 0.23 पर यूनिट अप्रैल से कर गया कर दिया गया है और इनफैक्ट अगस्त महीने में भी सेम dividend मिलेगा पर यूनिट 0.23। आपको अपनी यूनिट्स काउंट करनी है। 22.53 का अभी एनएवी आपको मिलेगा। dividend प्लान की बात कर रहा हूं दोस्तों, रेगुलर प्लान तो 180 182 के पास उसका एनएवी है। 26 अगस्त का ये डेटा बता रहा हूं। 25 अगस्त है रिकॉर्ड डेट, यानी अगर dividend चाहिए तो 25 अगस्त से पहले आपके पास उतनी यूनिट होनी चाहिए, यानी उस यूनिट के हिसाब से आपको dividend मिल जाएगा दोस्तों। अब आपको Performance के बारे में बताते हैं कि क्या Performance रहा है। दोस्तों Performance में अच्छी खबर है, ये जो वाईटीडी का जो फिगर है, वाईटीडी का मतलब है जनवरी एक से, और हमने चूंकि 26 अगस्त तक का डेटा लिया हुआ है दोस्तों, तो आप देख सकते हैं वाईटीडी जो है इस फंड का वो है माइनस सिक्स पॉइंट फोर थ्री। अब मुझे याद आता है जून का महीना और उस समय, मतलब उसी जून एंड की बात कर रहा हूं, तब इस फंड की वाईटीडी हुआ करती थी माइनस फिफ्टीन पॉइंट सिक्स, ठीक है। तो उसके हिसाब से अगर हम कंपेयर करें तो फंड थोड़ा-थोड़ा परफॉर्म कर रहा है दोस्तों। अब देखिए जो बैलेंस टीआरआई है उससे तो अभी फंड ने उतना तो परफॉर्म नहीं किया, उससे खराबी परफॉर्म कर रहा है। डायनामिक एसेट एलोकेशन है जो वैल्यू रिसर्च का है, उसका Performance 2.53 है, तो उसके हिसाब से फंड अभी भी बहुत ही नीचे ही है, लेकिन जो मई का लेवल था या अप्रैल का लेवल था उससे अच्छा अभी Performance फंड ने शुरू किया है। देखिए पिछले एक महीने का अभी मैं आपको डेटा बताता हूं, पिछले एक महीने में फंड का रिटर्न है 5.62% और वहीं पर यहां पर है 2.03 और 2.37, यानी फंड ने पिछले एक महीने में परफॉर्म किया है। तीन महीने की बात करते हैं 23.14, तो यहां भी आप देख सकते हैं 21.97, तो जो बैलेंस टीआरआई है उसको भी बीट किया है, डायनामिक एसेट एलोकेशन जो है उसको भी बीट किया है। तो हम देख सकते हैं एक शॉर्ट टर्म ट्रेंड जहां पर फंड ने Performance देना शुरू कर दिया है। तो दोस्तों अगर आप एक साल का डेटा देखेंगे तो फंड का रिटर्न आप वहीं का वहीं देखेंगे, 180, 190 के आसपास की एनएवी और 22, 23 या 20, 22 के आसपास का।
जो dividend प्लान है उसकी एनएवी। लेकिन पिछले तीन महीनों में फंड ने परफॉर्म या हम कह सकते हैं आउट परफॉर्म करना शुरू कर दिया है बैलेंस टीआरआई को और डायनामिक एसेट एलोकेशन को। तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए कुछ अच्छी खबर आ रही है कि फंड ने परफॉर्मेंस शुरू कर दिया है। लॉन्ग टर्म के डेटा वैसे के वैसे ही है, देखिए 10 साल में 9.25 परसेंट रिटर्न है और फंड ने बीट तो किया ही है। पाँच साल में देखिए फंड बीट नहीं कर पाया है, ये देखिए 7.02 है और यहाँ पर बैलेंस टीआरआई का है 8.82 और यहाँ 6.86। तो दोस्तों हम लॉन्ग टर्म की बात करें तो दोस्तों पिछले एक साल या हम कहें तीन साल में फंड परफॉर्म नहीं किया हुआ है, ये सब डेटा आपको वही दिखा रहे हैं। लेकिन शॉर्ट टर्म में परफॉर्मेंस शुरू हो गया है, इसलिए इंपॉर्टेंट रहेगा सितंबर और इनफैक्ट अक्टूबर एंड का महीना जब हमको और ज्यादा डाटा मिलेंगे पता चलेगा कि सही में ये फंड परफॉर्म या आउट परफॉर्म कर पा रहा है या फिर ये शॉर्ट टर्म के लिए आउट परफॉर्मेंस है। नेक्स्ट है 10 स्टॉक। दोस्तों 82 परसेंट फंड जो है इन्वेस्ट करता है आज की तारीख में इक्विटीज में करता है दोस्तों। तो ये जो टॉप 10 फंड है उस पर बहुत हद तक फंड का परफॉर्मेंस निर्भर करता है दोस्तों। और ये सब वैल्यू स्टॉक, क्योंकि जो प्रशांत जैन साहब है जो फंड मैनेजर है वैल्यू इन्वेस्टिंग पर बहुत ज्यादा मानते हैं। ये देखिए State Bank of India, ICICI Bank, Infosys, Larsen and Toubro, Power Grid, ITC, NTPC, Coal India, Power Finance, BPCL. आप यहाँ से तो देख सकते हैं पूरा का पूरा आईटीसी को यहाँ पर हटा दीजिए कि पूरा का पूरा पीएसयू का पैक है यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो दोस्तों वैल्यू फंड्स हैं, अगर परफॉर्म करते हैं, सॉरी वैल्यू स्टॉक्स हैं, अगर अच्छे से परफॉर्म करते हैं तो फिर फंड अच्छा करेगा। दोस्तों यहाँ पर आपको अगर कुछ वैल्यू मिल रही है, कुछ सीखने को मिल रहा है, तो जरूर हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, ये आपसे हमारी रिक्वेस्ट है दोस्तों। तो ये 10 जो स्टॉक्स है उस पर बहुत हद तक फंड निर्भर करता है। अब वर्डिक्ट क्या है? वर्डिक्ट दोस्तों यही है कि स्टीडी dividend मिल रहा है, जिनको स्टीडी dividend चाहिए वो इस फंड में इन्वेस्ट कर रहे हैं। हमको भी क्वेरीज आती रहती है, तो फिलहाल तो dividend मिल रहा है और ऐसी ही उम्मीद कीजिए कि जो फंड के जो स्टॉक्स हैं या फिर जो भी डेट पेपर्स हैं अच्छा करते रहे ताकि dividend भी मिलता रहे जो भी dividend इन्वेस्टर्स हैं उनको। जी हाँ, पीएसयू और वैल्यू स्टॉक को और अच्छा परफॉर्म करना है। आपने नाम देखे होंगे, पावर ग्रिड है या कोल इंडिया है, एक ही लेवल पर ही रहते हैं, लेकिन उनको भी परफॉर्म करना ही है दोस्तों। फंड मैनेजर साहब पर बहुत भरोसा है, मिस्टर प्रशांत जैन बहुत ही रेस्पेक्टेड नाम है। फंड हाउस HDFC AMC है, ये भी बहुत ही रेस्पेक्टेड नाम है। लेकिन आपको क्या करना है, अपना एसेट एलोकेशन करना है। देखिए बहुत सारी क्वेरीज ऐसी भी आती रहती है हमारे पास के आ, मैंने तीस लाख रुपए, पचास लाख रुपए इन्वेस्ट कर दिए हैं, ये मेरी सत्तर परसेंट, अस्सी परसेंट पूंजी थी। तो दोस्तों ऐसी गलती ना करें, अपना एसेट एलोकेशन हमेशा करें, सब पैसा जो है एक ही फंड में या एक ही स्टॉक में ना रखे, फाइनेंशियल प्लानर्स की हेल्प लिया कीजिए दोस्तों। तो अपना एसेट एलोकेशन जरूर कीजिए, रिस्क उतना ही ले जितना आप ले सकते हो, उससे ज्यादा का रिस्क ना ले दोस्तों। कोई भी प्रश्न हो तो जरूर कमेंट बॉक्स में आप प्रश्न कीजिए, हम उसका उत्तर देने की कोशिश करेंगे। आपने अपना टाइम दिया, आपके टाइम के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।